आज मैं आपको बार्बी क्यू चिकन विम्स बनाने की रेस्पी बता रहे हूं अब इंग्रीडियूम्स नोट कर लें इसको बना लेते हैं चिकन विम्स है इनको काटना है आपने इनको यूज करना है तो आपकी अपनी मर्जी है मैं तो यूज करूंगी तो केजी चिकन विम्स चिकन विम्स को वाश करना है इसमें वाटर डाल लेते हैं विनिगर फोर टेबल स्पॉन इनको मिक्स करें विनिगर वाले वाटर में 10 से 15 मिनिट्स इनको रखेंगे इनको वाश कर लेते हैं हाफ टेबल स्पॉन साल्ट हाफ टेबल स्पॉन चिली पॉडर वन टेबल स्पॉन सोया सास इनको मिक्स करें आपने चिकन विम्स को काटना नहीं है काटे बगाएर भी इसको यूज कर सकते हैं इनको साइट पे रख लेते हैं वन कप आल परपर फ्लावर 4 टेबल स्पॉन कों स्टाज 1 टेइस्पॉन साल्ट 1 टेइस्पॉन रचिली पॉडर 1 टेइस्पॉन ब्लैक पेपर 1 टेइस्पॉन जिंजर पॉडर 1 टेइस्पॉन गर्लिक पॉडर 1 टेइस्पॉन पैपरिका पॉडर इनको मिक्स करें अब चिकन विम्स इसमें डाल के मिक्स करना है इन में से एक्स्ट्रा फ्लावर रिमूफ कर दें मीडियम हीड पे आईल को गरम करना है इनको फ्राई कर लेते हैं इनको 10 से 15 मिनट डी फ्राई करना है इनको तब तक फ्राई करना है इनके उपर गोल्डन ब्राउन कलर आजए यह फ्राई हो गया इसको निकाल लेते हैं जो बाकी रह गए उनको भी फ्राई कर लेते हैं इनको साइड पे रख लेते हैं बटर 4 तेबल स्पून बर्बी क्यू सास 1 कप हनी 2 टेबल स्पून चीली सास 2 टेबल स्पून लो हीड पे 5 मिनट इनको पकाना है इसमें ये फ्राई चिकन विम्स डाल देते हैं इनको 3 से 4 मिनट इनको पक करना है ये रेडी हो गया हीड बंद कर लिया इसको निकाल लेते हैं सेस्मी सीट डालें हर अधनिया भी डाल लेते हैं ये देखेंगे कितना ज्यादा अच्छा बन है बर्बी क्यू चिकन विम्स बनके रेडी हो गयें अब अपने स्पाइस और चिकन विम्स अपनी मर्दी से कम ज़्यादा कर लें आपको मेरी रेस्पी पसंद आए मज़े लाइक रेस्क्राइब करें थैंक्यू खुदा आफिस कि अपने स्टें मेरी उपने चिकन था त act contar कर अविम्स अपना है मैंझने खुदाब पैला यालज़ चो झाह है savakने श्यादा आपता कर लेकि थासPUS